नमस्कार, मेरा नाम Harishankar Soni है और मैं I I M C से दो हज़ार अठारह उन्नीस बैच से पास आउट हूँ। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ I I M C के डिपार्टमेंट के ऊपर, लेकिन इससे पहले ये बताना चाहूँगा कि एंट्रेंस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग एक वीडियो मैंने पहले बना दी है, आई बटन में आप उसे देख सकते हैं। तो उसमें जितनी भी बेसिक चीज़ें हैं, जो भी आपको जानना चाहिए वो सब बताया हुआ है, आप देख सकते हैं। और इस वीडियो में हम मोस्टली I I M C के डिपार्टमेंट की बात करेंगे, लेकिन कुछ दो क्वेरीज आप मेरे पास अभी आई है, उसके रिगार्डिंग भी मुझे आपको बताना है, तो पहले वो मैं अटेम्प्ट कर लेता हूँ। तो पहली क्वेरी ये है कि हम लास्ट सेमेस्टर में या फिर लास्ट ईयर में हैं और हमें अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, थोड़ी सी कंफ्यूजन है, आप दूर कर दीजिए। तो देखिए, हो सकता है पेंडेमिक का टाइम है, अभी भी पेंडेमिक फिर से उठ सकती है, कोरोना का नया एक लहर आ सकती है, नई लहर आ सकती है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप अप्लाई कर सकते हैं तो हो सकता है कि आपको एक नया मौका मिल जाए। तो फिर अप्लाई करने में ही सार है, क्योंकि एक हज़ार रुपये फ़ीस है, तो उसके हिसाब से किसी एक डिपार्टमेंट का फिल तो कर ही दीजिए अगर आपके दिमाग में झिझक है तो, ठीक है। और जिसका एग्ज़ाम तो हो ही गया, बस रिज़ल्ट ही आना बाकी है, तो फिर उसको तो चिंता है ही नहीं, उसको तो करना ही करना है, कोई दिक्कत नहीं होगी उसको, किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है। जिसके एग्ज़ाम हो गए उन सभी को करना ही है, उसमें किसी तरह की आपको दिक्कत नहीं होगी। मार्कशीट को लेकर कोई भी आपसे ये नहीं कहेगा कि अभी लेके आओ, आराम से फर्स्ट सेमेस्टर से पहले भी दोगे ना तो I I M C accept कर लेगा, ऐसी कोई बात नहीं है। बाकी थर्टी सितंबर तक तो आ ही जानी चाहिए, अभी भी टाइम है आपके पास, कम से कम आपके पास दो महीने पूरे पड़े हैं, दो महीने दस दिन पचास दिन तो आराम, मतलब सत्तर दिन आपके पास है, तो सेवेंटी डेज़ में तो आ ही जाएगी अगर आपका एग्ज़ाम हो गया है तो। तो उनको तो अप्लाई करना ही करना है, ठीक है। तो सेवेंटी डेज़ के हिसाब से आप मान लीजिए कि सेवेंटी डेज़ में आपके साथ क्या होगा, उसके हिसाब से आप अपना अपना देख लीजिए, क्योंकि बड़ी कुछ बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं, कुछ छोटी में पढ़ते हैं, किसी का रिजल्ट जल्दी आता है, किसी का लेट आता है, तो आप अपने हिसाब से फिक्स कर लीजिए, आपके पास सेवेंटी डेज़ हैं, ठीक है। फिर मुझे बात करनी है A D P R को लेकर। A D P R को लेकर ये बात करनी है क्योंकि देखिए एक ही एग्ज़ाम हो रहा है, जो ई जे है, एस जे है, आर टी वी है, A D P R है, इन चारों का एक ही एग्ज़ाम होना है। तो मतलब एक ही सिलेबस दे दिया है, उसमें लिखा है सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक डेवलपमेंट और कुछ नहीं है। एक ही मान लीजिए रीजनिंग है, मैथ है, मतलब रीजनिंग मैथ भी बहुत बच्चों वाली ही होगी, उसमें कुछ नहीं है, लेकिन हर तरह का क्वेश्चन उसमें आएगा, हर तरह का। लास्ट ईयर के प्रीवियस ईयर के पेपर्स आपने नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल में है, उसमें आप जाके देखिए कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे हैं। और लास्ट वीडियो में मैंने रिसर्च भी दी है कि किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो भी आप देखिए पहले, ठीक है। तो ये सब पहले चीज़ें आप देख लीजिए। फिर हम वापस बात करते हैं A D P R के ऊपर मैं बात कर रहा था। तो देखिए, मान लीजिए हंड्रेड क्वेश्चन आपके पास हैं, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, तो हंड्रेड में से कितने क्वेश्चन एडवर्टाइजमेंट या पी आर से रिलेटेड आ सकते हैं।
तो उसमें मैक्सिमम हो सकता है फिफ्टीन क्वेश्चन पूछ ले खींच के एकदम, फिफ्टीन से ज़्यादा तो A D P R का रेशियो वो नहीं देंगे, ठीक है। तो यहाँ प्रॉब्लम किसके लिए है? प्रॉब्लम उनके लिए तो नहीं है जो E J S J R T V को अपना एरिया मान के, अपना टारगेट मान के तैयारी कर रहे थे, तो उन्हें तो किसी तरह की दिक्कत नहीं है। लेकिन जो A D P R को गोल बना के चल रहे थे कि जिसने जिनको A D P R में ही जाना है, उसी की तैयारी करनी है, मुझे उससे बाकी डिपार्टमेंट से कोई मतलब नहीं है, तो उनके लिए बहुत बड़ी दिक्कत खड़ी हो गई है। उनके लिए ये दिक्कत है कि बाकी जो चीज़ें हैं, बाकी जो क्वेश्चन हैं उसमें जियोग्राफी है, इकोनॉमी है, हर एक सेक्शन से क्वेश्चन है। तो जो एडवर्टाइजमेंट पी आर की तैयारी कर रहे थे वो इस ये जो सेक्शन उसको थोड़ा सा लाइटली लेके चल रहे थे, उसको ज़्यादा वेटेज नहीं दिया था। लेकिन अब आप उसको लाइटली लेके नहीं चल सकते। अगर आपको I D P R में भी जाना है तो आपको ये सब कुछ करना पड़ेगा, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहा है। और इसके रिगार्डिंग में मैंने लेक्चर बना रखे हैं तो उससे आप कवर कर सकते हो जितने भी चीज़ें हैं, जितने भी बेसिक बातें हैं। तो A D P R वाले भी मेरा ये जो कोर्स है वो ज्वाइन कर सकते हैं। एक तो इन्फॉर्मेशन मेरी ये है, बाकी A D P R वाले अपनी तैयारी कीजिए, बाकी जो जो भी सेक्शन आपके रह रहे हैं उनको लेकर, ठीक है। फिर बात करनी है I M C के डिपार्टमेंट को लेकर। तो मैं क्या करूँगा, मैं आपको तीन चार बातें बता दूंगा, फिर आपको डिसीजन लेना है कि आपको क्या करना है। पहली बात ये कि I M C के डिपार्टमेंट कैसे हैं, कैसे मतलब कि आर टी वी कैसा है, किसको फोकस करता है, A D P R कैसा है। तो जैसे कि नाम है आर टी वी तो वैसा ही उसका काम है। आर टी वी का काम है रेडियो एंड टेलीविज़न के ऊपर फोकस करके एकेडमिक कोर्स करवाना। A D P R का काम है एडवर्टाइजमेंट और पी आर को फोकस करके वो कोर्स करवाना। बाकी E J S J print को फोकस करके चलते हैं मेनली। ये पूरा सीन है डिपार्टमेंट का, ठीक है। और एक दूसरे के डिपार्टमेंट में कुछ ना कुछ ज़रूर पढ़ाया जाता है। जैसे कि आप ई जे एस जे में हैं तो आपको एंकरिंग, रिपोर्टिंग, एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड चीज़ें भी पढ़ाई जाएगी। आप मान लीजिए A D P R में, तब भी आपको प्रिंट से संबंधित या जो रेडियो टीवी है उसके बारे में भी बताया जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है कि एडवर्टाइजमेंट में केवल पी आर ही पढ़ाएंगे और कुछ नहीं पढ़ाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है I M C में। I M C में ऐसा नहीं है। I M C में हर डिपार्टमेंट का थोड़ा थोड़ा पढ़ाया जाएगा। सिक्सटी फाइव परसेंट कोर्स तो सभी का सेम ही है, ये मेरे हिसाब से है। तो ये जो कोर्स है वो लगभग सेम है। अगर आपका कहीं भी सिलेक्शन होता है तो कोई ख़ास दिक्कत नहीं होगी। और ख़ास दिक्कत इसलिए भी नहीं होगी क्योंकि जब प्लेसमेंट का टाइम होता है तब भी आपको इक्वल अपॉर्चुनिटी रहती है, उसमें किसी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं है कि A D P R वाला ही पी आर की कंपनी में बैठेगा। हो सकता है कोई कंपनी अपना कैप लगा दे कि नहीं मैं पी आर वालों को ही बिठाऊंगा, तो एक अलग बात हो सकती है। बाकी सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी I M C की तरफ से तो रहती ही रहती है, ठीक है। और कोर्स भी लगभग सेम है। तो ये एक बात है। एक बात ये भी है कि जो कोर्सेस हैं उनकी फ़ीस अलग अलग है, तो फीस के हिसाब से भी आप डिसाइड कर लो कि आपको अगर एडी आपको जाना है आर टी वी में, लेकिन आर टी वी की आपको फ़ीस जो है वो नहीं जच रही क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा हाई है बाकी सभी डिपार्टमेंट से। तो अगर आप ई जे के लिए भी अप्लाई करते हो तो कोई बुरी बात नहीं है उसमें, ठीक है। अगर आप वहाँ चले जाओगे, फ़ीस भी आपको सपोर्ट करती है, तो फिर आप वहाँ चले जाइए, वहाँ के लिए भी अप्लाई कर दीजिए। तो इस हिसाब से आप देख लीजिए कि आपको कितने डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई करना चाहिए। दूसरा ये कि प्रोस्पेक्टस जो रिलीज़ हुआ है उसमें लिखा हुआ है कि आप पांच डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। पहला एक ये कि रीजनल डिपार्टमेंट के लिए आपको एक ऑप्शन रहेगा, क्योंकि देखिए आपको या तो उड़िया आती है या फिर मराठी आती है, दोनों तो आएगी नहीं, ठीक है, बहुत कम केसेस में ऐसा हो सकता है। तो एक ही डिपार्टमेंट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो रीजनल में। बाकी जो चार डिपार्टमेंट है E J, S J, R T V, A D P R, इन चारों के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। और ऐसा पहली बार हो रहा है कि ई जे या एस जे दोनों के लिए आप एक साथ अप्लाई कर रहे हो, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है I M C में, ठीक है, कि दोनों के दोनों के लिए आप अप्लाई कर सको या दोनों में जाने की इच्छा रख सको। क्योंकि पहले जो ट्रेडिशनली एग्ज़ाम होता था वो एक ही सेम ही टाइम पर होता था, दस बजे से ई जे का है, दस बजे से ही उसी दिन एस जे का है, तो फिर कैसे अप्लाई कर पाओगे, कैसे एग्ज़ाम दे पाओगे, ये होता था। लेकिन इस बार एक ही टेस्ट हो रहा है तो सभी के लिए खोल दिए हैं दरवाजे, क्योंकि अगर किसी की हिंदी और इंग्लिश दोनों अच्छी है, दोनों में चले जाए उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आराम से जाए, कोई दिक्कत नहीं है, आपके लिए दरवाजे खुले हैं। ये बहुत बढ़िया ऑप्शन मुझे लगा, क्योंकि किसी के हैं तो ऑप्शन होना चाहिए, क्या दिक्कत है। तो ये चारों ऑप्शन आपके पास है ही है, बाकी रीजनल का भी है, तो पांच डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन पांच के लिए अगर अप्लाई करोगे तो पाँच हज़ार रुपये आपको फ़ीस या एप्लीकेशन फ़ीस आपको देनी पड़ेगी। जबकि पहले I M C में ऐसा नहीं होता था, पहले I M C में आपने एक हज़ार रुपये एक डिपार्टमेंट के लिए फ़ीस पे कर दी, अब आप दो के लिए देना चाहते हो तो पंद्रह सौ, तीन के लिए देना चाहते हो दो हज़ार। इस बार पांच डिपार्टमेंट का अगर आपको देना है तो पाँच हज़ार, चार के लिए देना है तो चार हज़ार रुपये फ़ीस रहेगी। तो इसमें पर कोर्स के हिसाब से इस बार हो रहा है, ठीक है। तो ये सब कुछ बातें हैं जो मैंने आपको बता दी है, इसके बेसिस पे आप देख लीजिए किन के बेसिस पे। पहली बात तो ये कि एक दूसरे में एक दूसरे का कोर्स पढ़ाया जाता है, तो ये बात देख ली, और जो कोर्सेस हैं उसकी जो फ़ीस है वो हमने देख ली। एक जो दूसरी बात है वो ये कि हमारे चांसेस भी तो बढ़ रहे हैं, अगर हम ज़्यादा के लिए अप्लाई करते हैं तो हमारे मान लीजिए कम नंबर रह रहे हैं, मान लीजिए जिसके अच्छे नंबर हैं तो उसका जिसमें उसने भरा है, जो भी प्रेफरेंस उसने दिया है उसका सिलेक्शन हो जाएगा आराम से। लेकिन जिसके नंबर कम रह रहे हैं तो उसके सिलेक्शन में दिक्कत हो सकती है। हो सकता है कम नंबर रहने से उसका आर टी वी में नहीं हो रहा था, लेकिन ई जे उसने भरा था और ई जे में उसका हो गया। हालांकि अब दिल्ली कैंपस में नहीं हुआ लेकिन कोटाई में हुआ और कोटाई में जाके वो पढ़ सकता है। ऐसी ऐसी सिचुएशन अगर आपकी है तो फिर आपको उस हिसाब से अपना डिसीज़न लेना होगा कि मैं I M C में बस जाना चाहता हूँ। और एक बात और मैं आपको बता दूँ कि जब प्लेसमेंट का टाइम होता है तो जितने भी रीजनल कैंपस होते हैं ना I M C के, वो सारे के सारे जो है उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो दिल्ली कैंपस से आके प्लेसमेंट ले सके अपना। तो ये भी I M C में होता है, ये चीज़ भी आप ध्यान में रख सकते हो अगर आपको आप जो है फॉर्म फिल कर रहे हैं तो। तो ये इतनी इन्फॉर्मेशन आपको दी है, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव लगे तो आगे से प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपकी जो वीडियो है इन्फॉर्मेटिव थी, और आपको अगर कोई कमी लगे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और कोई अगर आपकी क्वेरीज़ वगैरह आपको पूछनी है तो पर्सनली पूछनी है तो टेलीग्राम पे Contact का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप मुझे टेलीग्राम पे Contact कर सकते हैं। मास कम्युनिकेशन का मेरा चैनल है, उसमें आप जाके प्रीवियस ईयर के पेपर्स जो बेसिक चीज़ें हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं, और प्रिपरेशन कोर्स को लेकर क्या डिटेल्स आपको जाननी है वो भी आप टेलीग्राम पे मुझसे पूछ सकते हैं। तो कॉल मत कीजिए, जो भी पूछना हो टेलीग्राम पे आप मुझे Contact कर सकते हैं, ठीक है। और आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much, all the best.